प्रवतन इदिशाले एडी ने पूर्व रेल मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पवन कुमार बंसल से उनके भतीजे से चोड़े रेलवे के रश्वत मामले में पूछताच की उच्च पदस्त सूत्र के अनुसार बंसल से बुद्वार को एडी के चंडिगर कारेले में करीब आठ गंटे तक पूछताच की गई सूत्र के अनुसार आने वाले दिनों में बंसल से एक बार फिर उनसे पूछताच की जाएगी E.D. ने इस मामले में पिछले साल माई में 89 लाक रुपए की राशी अटैच की थी यह राशी C.B.I. ने 2013 में बंसल के भतीजे विजय सिंगला के दफ्तर से जब्त की थी बता जाता है कि U.P.A. 2 के शासन में बंसल जब रेल मंत्री थे तो उच्छ पदों पर नियुक्ती में धांदली का मामला दर्ज हुआ था विवाद बढ़ने पर बंसल को पद छोड़ना पड़ा था C.B.I. की प्रात्मिकी के आधार पर E.D. ने ततकाली ने डेलवे बोर्ड सदसे कर्मिचारी मगिश कुमार विजय सिंगला और संदीब गोयल समेत साथ आने के खिलाफ मनी लॉंडरिंग का मामला दर्ज किया था